हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संध्या, स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स kaddu ki sabji, बिल्कुल भंडारे वाली। टेस्ट आपको इतना अच्छा आएगा कि आप बार-बार kaddu बनाने को सोचेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बनाना। और अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए ज़्यादा कुछ सामान नहीं लगता, आपके किचन में जो सामान है उसी सामान से आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ईजी तरीके से ये बनकर तैयार होती है। अगर आपको kaddu पसंद नहीं है तो भी आप एक बार इस तरह से बनाकर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। तो यहाँ मैंने लिया है फ्रेंड्स kaddu, ये आधा केजी का होगा, उससे ज़्यादा का नहीं होगा। तो आपको जितना बनाना होगा उतना बड़ा लीजिएगा। मार्केट में कट करके भी मिल जाते हैं या फिर छोटे साइज़ के लेंगे तो इस तरह से भी आपको मिल जाएंगे kaddu. तो सबसे पहले हम kaddu को पानी में अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि जब भी मार्केट से सब्जी लाएं तो उसे हमें पहले धो लेना चाहिए, इसके बाद फिर कट करके धोना चाहिए, क्योंकि सब्जियां जो है फ्रेंड्स कई हाथों से होकर निकलती हैं तो हमें धोना ज़रूरी हो जाता है। तो सबसे पहले चलिए kaddu को हम अच्छे से पानी में डीप करके धो लेते हैं, इसके बाद काटना स्टार्ट करेंगे। तो ये छोटे साइज़ का kaddu है तो इसे छिलके सहित मैं काटूंगी। अगर kaddu का छिलका आप देख लीजिएगा कि ऊपर का छिलका जो सख्त है तो फिर आपको छिलके उतार के कट करना पड़ेगा, लेकिन इसका जो छिलका है वो मुलायम है तो इसीलिए इसे छीलने की ज़रूरत नहीं है, छिलके सहित ही इसे कट कर लेंगे। और अगर ऊपर का सख्त रहता है तो छीलना फिर ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो ऊपर के जो छिलके हैं वो नहीं गल पाते, तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए फटाफट से इसे काट लेते हैं। तो पीस हम ना ज़्यादा बड़ा रखेंगे ना ज़्यादा छोटा रखेंगे। तो ऐसे इसका जो डंठल है पहले इसे कट करके निकाल लेंगे। तो चलिए पहले मैं इसे कट करके निकाल लेती हूँ, इसके बाद फटाफट से इसे हम काट लेते हैं। तो आपको जैसे काटते बने आप अपने हिसाब से उस तरह से काट मतलब कट कीजिएगा। तो बीच से आप एक भाग और कर देंगे और अंदर में जो बीज और जो गूदे हैं उसे हमें नहीं डालना है, उसे कट करके निकाल दीजिएगा। तो ऐसे बीज से काट के आपको मैं दिखाती हूँ कि अंदर किस तरह से बीज रहता है। तो बीज वगैरह को हमें नहीं डालना है। ये सब्ज़ी एकदम जल्दी बनकर तैयार हो जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसे बनाने में। तो आपको जैसे मैं दिखा रही हूँ, देखिए ये छिलका जो है वो एकदम मुलायम छिलका है, तो इसे छिलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फटाफट से इसे कट कर लेते हैं। kaddu ki sabji बहुत से लोगों को अच्छी लगती है और बहुत से लोगों को नहीं पसंद आती है, लेकिन जिनको पसंद नहीं आती है वो इस तरह से एक बार बनाएं, गारंटी है वो ज़रूर खाना स्टार्ट कर देंगे। मुझे तो पर्सनली इस तरह से kaddu ki sabji बहुत अच्छी लगती है। तो ये देखिए इस तरह से जो बीच में ये गुद्दा है और बीज है इसे हमें कट करके निकाल देना है, तो आसानी से निकल जाता है। फिर बीच से एक भाग ऐसे कट कर लेंगे और फटाफट से हम इसे काट लेंगे। तो चलिए पहले इसे हम काट लेते हैं।
इसके बाद फिर हम बनाना स्टार्ट करेंगे। तो मैं आपको मसाले वगैरह नहीं दिखाई हूँ स्टार्टिंग में, तो बनाते समय मैं आपको बताती जाऊँगी फ्रेंड्स, आप देख लीजिएगा कि मैं क्या-क्या इसमें डालने वाली हूँ। तो बस इतना बड़ा बड़ा हमें पीस रखना है, इससे ज़्यादा बड़ा न ज़्यादा छोटा करेंगे। ज़्यादा छोटा करेंगे तो गल जाएगा और ज़्यादा बड़ा भी रखेंगे तो ठीक नहीं रहेगा। तो ये देखिए इतना बड़ा बड़ा करना है। तो चलिए मैं फटाफट से पूरा काट लेती हूँ और काटने के बाद इसे हम फिर से एक बार अच्छे से धो लेंगे। तो दो बार हमको सब्जियों को धोना ज़रूरी रहता है। तो चलिए काट लेते हैं फटाफट से। तो ये देखिए मैंने पूरा काट लिया। अब डाल देंगे इसमें पानी और पानी डाल के धो के और इसे एक अलग प्लेट में हम निकाल लेंगे। इसके बाद फिर चलिए गैस की तरफ चलते हैं। तो पानी डाल दिया। इसमें बस बेसिक मसाले, थोड़े-थोड़े मसाले लगेंगे। इसमें आपको चटपटा सा स्वाद आएगा फ्रेंड्स, हल्का सा खट्टापन, हल्का सा मीठापन और हल्का मसाला भी रहेगा। तो ये kaddu ki sabji एकदम लाजवाब बनकर तैयार हो जाती है। कई तरह से kaddu ki sabji बनती है, बिना मसाले वाली भी बनती है। तो यहाँ हम जो आज बना रहे हैं ये एकदम ये चटपटी स्वाद वाला हम kaddu ki sabji बना रहे हैं। ये भंडारे में इस तरह की सब्जी अक्सर बनती है और पूड़ी के साथ बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने धो लिया। अब चलिए गैस ऑन कर लेते हैं। गैस ऑन करके एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और कढ़ाई जैसे ही गर्म होगा उसमें हम डालेंगे तेल। तो kaddu ki sabji को आप सरसों के तेल में बनाइएगा। सरसों के तेल में बनाने से बहुत अच्छा स्वाद आता है, रिफाइंड तेल में मत बनाइएगा। या अगर आप फास्ट में बना रहे हैं तो फिर आपको इसमें घी डालना पड़ेगा, घी में बनाइएगा। तो कढ़ाई हमारा गर्म हो गया, इसमें डाल देंगे तेल। तो कम से कम इसमें हम तीन से चार चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तो तेल डाल दिया, तेल को गर्म हो जाने देंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में आपको दिखा देती हूँ कि हमें स्टार्टिंग में क्या-क्या डालनी है। तो हमें फ्रेंड्स इसमें स्टार्टिंग में जीरा डालना है, मेथी डालना है, तेज़पत्ता डालना है और दो लाल मिर्च खड़ा हमें लेना है। तो चलिए मैं आपको पूरा निकाल के दिखा देती हूँ कि क्या-क्या हमें डालना है। तो ये देखिए मेथी लिया है, जीरा लिया है, एक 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 चम्मच, छोटी चम्मच से नाप करेंगे तो एक एक चम्मच होगा। तेज़ पत्ता एक लेंगे, उसे हम दो टुकड़ा कर लेंगे, तो दो टुकड़ा किया हुआ है। दो लाल मिर्च है, तो इतना हमें स्टार्टिंग में डालनी है। तो जैसे ही तेल हमारा गर्म होगा एक साथ हम इसे डाल देंगे और जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाएगा इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच हींग, छोटी चम्मच से आधी चम्मच हींग। तो हींग से बहुत अच्छा स्वाद आता है, तो जो भी आपके पास हींग हो आप वो हींग डाल दीजिएगा। हींग डाल देंगे, जैसे ही ये थोड़ा सा भुन जाएगा भुनने देंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो मिर्च मैंने यहाँ चार लिया हुआ था, आपको अपने हिसाब से लेना है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मिर्च डाल देंगे। मिर्च जैसे ही थोड़ा सा भुन जाएगा तो गैस को हम एकदम स्लो कर देंगे ताकि तेल जो है वो नॉर्मल हो जाए। नॉर्मल होने के बाद में ही हमें इसमें मसाले डालने हैं। गरम गरम तेल में बिल्कुल भी मसाले आप मत डालिएगा, नहीं तो मसाला जो है वो जल जाएगा, काला काला सा हो जाएगा। इसलिए तेल को हमें थोड़ी देर के लिए नॉर्मल होने के लिए छोड़ना है। तो मैंने गैस को एकदम कम कर दिया है। अब डालेंगे इसमें मसाले। तो आधी चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, आधी चम्मच से भी कम डालेंगे धनिया पाउडर। धनिया पाउडर भर के मत डालिएगा, नहीं तो स्वाद जो है सब्जी का फिर ख़राब हो जाएगा। तो आप मात्रा देख रहे होंगे, ज़रा सी मैंने डाली धनिया पाउडर। दोनों को ऐसे करके हमें मिक्स कर देना है। तेल हमारा एकदम नॉर्मल है, इसीलिए मैं मसाले यहाँ डाल रही हूँ। गरम तेल में मसाले हमें नहीं डालनी है, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी मैंने इसलिए डाला ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं, तो दो तीन चम्मच पानी डाल देंगे। पानी डाल के अच्छे से इस तरह से हमें मिक्स कर देना है। अब डाल देंगे मिर्च पाउडर। तो यहाँ मैं कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ, क्योंकि हरी मिर्च भी डाला है, लाल मिर्च भी खड़ा हमने डाला है, तो ज़्यादा तीखा हो जाएगा। तो बस कलर के लिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया। आप चाहें तो तीखी वाली लाल मिर्च भी डाल सकते हैं अगर तीखा पसंद हो तो। एक छोटी चम्मच डाल देंगे गरम मसाला और सबको डाल के अच्छे से ऐसे मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें हमें एक चीज़ डालनी है फ्रेंड्स, दो चम्मच गुड़। तो गुड़ को छोटा-छोटा टुकड़ा करके हमें डालना है, तो इससे बहुत अच्छा चटपटा सा स्वाद आएगा kaddu ki sabji में। तो गुड़ को ऐसे छोटा-छोटा करके डाल दीजिएगा, ये अपने आप अच्छे से मसाले में मिक्स हो जाता है। गुड़ को डालने के बाद में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने जो kaddu काट के रखा हुआ है उसे हमें पूरा डाल देना है और kaddu को डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैं आपको मसाले बताती जा रही हूँ कि मैंने क्या-क्या डाला है और क्या-क्या भी डालना है। तो हमने डाला है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, गरम मसाला डाला है। इतना अभी हमने मसाले डाल दिए हैं। सबको डाल के ऐसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये फटाफट से पक जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। गैस को मैंने मीडियम फ्लेम पे कर दिया क्योंकि मैंने एकदम धीमा किया हुआ था मसाले डालते समय। तो गैस को अब हमें तेज़ कर देना है। अच्छे से ऐसे मिक्स कर देंगे और इसे हमें अच्छे से ढक ढक के पकाना है। ढकेंगे तो ये फटाफट से ये गल जाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स नमक। तो नमक में हमें सादा नमक भी डालना है और काला नमक भी डालना है। तो काला नमक भी हम एक चम्मच डालेंगे और बाकी सादा नमक डालेंगे। तो ये देखिए, ये काला नमक है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आप फास्ट के लिए बना रहे हैं तो फिर सादा नमक मत डालिएगा, सिर्फ इसे ही डाल दीजिएगा और आप सरसों तेल के जगह घी में बनाइएगा। तो काला नमक एक चम्मच छोटी चम्मच से डाला। अब डाल देंगे ये सादा नमक जो हम डेली यूज़ में खाते हैं। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिएगा। दोनों नमक डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर देना है इस तरह से। तो नमक डाल दिया, नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। अब इसमें हमें एक चीज़ और डालनी है फ्रेंड्स, जिससे कि एकदम चटपटा सा स्वाद आएगा, लेकिन अभी हम नहीं डालेंगे अमचूर पाउडर। तो अमचूर पाउडर हमें अभी बाद में डालनी है। ढक दिया। बीच बीच में हमें इसे चलाते रहना है ताकि जले नहीं, ध्यान रखिएगा। और ऐसे हमें चलाते जाना है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ये तुरंत पक के तैयार हो जाता है। पंद्रह बीस मिनट में ये सब्ज़ी बन जाती है। तो ऐसे मिक्स कर देंगे। गुड़ भी हमारा अच्छे से मसाले में पक चुका है।
अब गैस को क्या करेंगे, अब कम कर देंगे, मीडियम फ्लेम पे था, अब हमें कम करके गैस को और इसको पकाना है, क्योंकि आप तेज़ आंच पे रखेंगे तो क्या होगा कि ये जलने का इसमें डर रहता है, तो इसीलिए गैस को कम कर दीजिएगा। फिर से ढक दिया और हमारा सब्जी जो है लगभग पककर तैयार हो चुका है। तो जब सब्जी पक जाए इसके बाद में ही हमें इसमें अमचूर पाउडर डालना है, क्योंकि अमचूर पाउडर आप पहले डाल देंगे तो फिर जो kaddu है वो पकेगा नहीं। तो ऐसे मैं चेक कर रही हूँ तो ये देखिए एकदम ये पक गया है, ये देखिए एकदम अच्छे से पक गया है ये। अब इसमें डाल देंगे हम अमचूर पाउडर। गैस को हमें कम ही रखना है, तेज़ नहीं करना है। ये देखिए अमचूर पाउडर तो ज़्यादा नहीं डालना है, भर के आधी चम्मच डालिएगा तो इससे बहुत अच्छा स्वाद आएगा, चटपटा सा। मिक्स कर देंगे ऐसे। और थोड़े से kaddu के जो पीस हैं उसे हमें प्रेस करके और उसे हम क्या करेंगे कि मैश कर देंगे ऐसे। कुछ खड़े रहेंगे और कुछ को हमें मैश कर देना है। तो इससे क्या होगा कि एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी सब्जी हमारी ग्रेवी वाली अच्छी बनकर तैयार होगी। तो कुछ को करना है, ज़्यादा को नहीं। दस पंद्रह पीस जो है kaddu के उसे ऐसे मैश कर दीजिएगा तो एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी हो जाएगी सब्जी। जैसे मैं मैश कर रही हूँ आप देख पा रहे होंगे। और आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स कितना इजी है बनाना, कोई भी आराम से बना लेगा। इसमें ना बनाने में कोई ताम झाम नहीं है, ना ज़्यादा टाइम नहीं लगा, झटपट बनकर तैयार हो गया। बस आप ऐसे बनाइए और गर्मा गर्म पराठे पूड़ी के साथ खाइए। आप देखिएगा कि आपको हर बार इसी तरह से बनाने का मन करेगा, खाने का मन करेगा। तो ऐसे मैं आधे को मैश कर देती हूँ। तो ऐसे मैश कर देंगे और मिक्स करते जाएंगे। लास्ट में इसमें बस डालेंगे धनिया पत्ती। अगर आपको पसंद हो kaddu ki sabji में तो धनिया पत्ती डालिएगा, और अगर पसंद ना हो तो फिर आप मत डालिएगा। तो ये हमारी kaddu ki sabji लगभग बनकर तैयार हो गई है फ्रेंड्स। पंद्रह से बीस मिनट लगा है मुझे इसे बनाने में, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगा। ये सब्जी चावल के साथ जितनी अच्छी नहीं लगती उतना ये रोटी पराठे के साथ ज़्यादा ज़्यादा अच्छी लगती है। अब ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ती। मैं धनिया पत्ती डाल रही हूँ, ये आपको अपने पसंद के अनुसार है कि अगर आपको पसंद हो तो आप डालें, नहीं तो फिर ना डालें। धनिया पत्ती डाल के ऐसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारा झटपट सब्जी kaddu का चटपटा स्वाद वाला बनकर तैयार हो गया। मैं पूरा बनने के बाद में आपको एक प्लेट में निकाल के दिखाऊंगी कि किस तरह से हमारा ये सब्जी बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो kaddu ki sabji बहुत से लोग अलग-अलग तरह से बनाते हैं। अगर आप इस तरह से नहीं बनाए हैं तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, और अगर बनाए हैं तो आपको खुद स्वाद पता होगा कि ये कितना अच्छा बनता है।
आप चाहें तो इसमें सौंफ भी डाल सकते हैं, स्टार्टिंग में मैंने नहीं डाला है, लेकिन आप चाहें तो सौंफ भी डाल सकते हैं। गैस को मैंने बंद कर दिया। अब चलिए एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आप पास से देखिए फ्रेंड्स, एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी kaddu ki sabji हमारी बनकर तैयार हुई है। ये देखिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब, चटपटा स्वाद वाला सब्जी बनकर तैयार हो गया। आपको पास से दिखा देती हूँ। तो हमने जितना बड़ा kaddu लिया था उतने में इतना सब्जी बनकर तैयार हो गया। आराम से चार पांच लोग इसमें खा सकते हैं। तो ये देखिए, आप कलर देख रहे होंगे और छिलके सहित हमने काटा है तो उससे और भी ज़्यादा ये देखने में अच्छा लग रहा है। तो I hope आपको ज़रूर पसंद आएगा फ्रेंड्स। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको पास से दिखा देती हूँ, ये देखिए। तो चलिए फिर मुलाकात होगी फ्रेंड्स एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में।